लोगों को देने जा रहे हैं लोगों इसके वावाई लेते हैं तो उसमें ये प्रात्ना करना है कि हमारे यहां 61,50,000 लोग लाभुख है जिसमें से मात्र जो है वो 28,00,000 लोगों को ही आयुस्मान महत्योकांची योजना से जोड़ा है 33,50,000 लोगों ने ऐसा क्या दोस्ट किया है जिसके वो आयुस्मान से वो नहीं जोड़ रहे है और 60 रुपिया वो देते हैं उसमें भी और 40 रुपिया हम देते हैं वो 28,00,000 में भी और 33,50,000 लोगों को हम 100% देते हैं तो उनको तो चाहिए था कि ये महत्योकांची योजना यदि उन्होंने यहां से लागू किया तो यहां के लोगों को तो कम से कम 61,50,000 लोगों को आयुस्मान से जोड़ना चाहिए था तो मेरा प्रातना है कि वो जोड़ते तो ज़्यादा बेतर होता बना जी मोधी की गारंटी तो है उनकी सोभावी के गारंटी उनकी गारंटी की भी गारंटी है 2 करोर नवजवानों को रोजगार मिल चुका है उनकी गारंटी में है 100 दिन में स्विस बैंक से पैसा आ चुका है उनकी गारंटी में है मेंगाई जो है खतम हो गई है उनकी गारेंटी में है उनकी गारेंटी में है कि रुपिया बढ़ गिया है डॉलर घट गिया है उनकी गारेंटी में है पेटरल डिजल कदाम घट गिया है उनकी गारेंटी में है उनकी गारंटी में है कि बराष्ट चार मिट गया है उनकी गारंटी में है बहुत सारी गारंटी उन्होंने दिया और वो सारी गारंटी जो गारंटी उन्होंने दिया है और गारंटी की भी गारंटी है 100% की तो उस गारंटी में ये भी है कि चितने नौन इसू थे वो इसू बन गए हैं और इसू नौन इसू हो गए हैं तो आप जो है कि सारी चीजें जो है वो धार्मी कायाम पर बदल रही है तो इसकी भी गारेंटी है मेरे मन में राम कन में राम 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 में राम और राम का मतलब है त्याग तपस्या बलिदान राम का मतलब है प्रेम और विश्वास राम का मतलब है पुरसार्थ राम का मतलब है त्याग तो मैं तो कहता ही हूँ कि राम नहीं मिलते ही टर गारों में, राम मिले है निर्धन की आंसु की धारों में, राम मिले है वचन इभाती आयू को, राम मिले है गाहिल पड़े जटायू को, राम मिले है अंगत के उस पाव में, राम मिले है मरियादा से चीने में, राम मिले है ह उड़ी के जूटे बेरों में और में भी राम की खाता हूं मन्दिर की कस्षय मुटाता हूं मेरा पूरा भारबहरा धर्मिस्थान stra maternal ने अरा राम तो मेरा हिंदोस्थानल की और यागी है उस five-drant ऑप मैं पूरी मजबूती के साथ, छात्रों के साथ हूँ, नवजवानों के साथ हूँ और नवजवानों के भवश के साथ खिलवाड नहीं करने दूगा और यदि जिन लोगों ने भी किया है हमारे संज्यान में आएगा तो वो लोगों को जेल की सलाकों तगे भी बेज़ें